Hello guys, welcome back to my channel. आज की इस सीरीज़ में हम स्टडी करेंगे CSS outline. So guys, let's start the video. CSS outline. So जो आउटलाइन है बेसिकली एक लाइन की तरह होता है जो हम ड्रॉ करते हैं हमारे एचटीएमएल एलिमेंट के आसपास। सो, जो एचटीएमएल एलिमेंट है वो टेक्स्ट भी हो सकता है या कोई मीडिया भी हो सकता है। अगर हमने अपने एचटीएमएल एलिमेंट को बॉर्डर स्पेसिफाई किया है तो जो आउटलाइन है वो हमारे बॉर्डर के आसपास हमें शो होगा। सो, Outline का हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि जो हमारा एचटीएमएल एलिमेंट हमने ऐड किया है उसको स्टैंड आउट बनाने के लिए। एंड जो आउटलाइन है वो राउंडेड कॉर्नर्स को स्पॉट नहीं करता है। एंड ये कुछ आउटलाइन प्रॉपर्टीज़ है जिनका यूज़ करके हम आउटलाइन को स्टाइल कर सकते हैं। सो, सबसे पहले आता है आउटलाइन स्टाइल। सो, इसका हम यूज़ करते हैं स्टाइल प्रोवाइड करने के लिए। इनको हम वही सेम स्टाइल प्रोवाइड करते हैं जो हम बॉर्डर प्रॉपर्टीज़ में यूज़ करते थे। नेक्स्ट है आउटलाइन कलर प्रॉपर्टी। सो इसके नेम से पता लग रहा है अगर आप कोई कलर स्पेसिफाई करना चाहते हो अपने आउटलाइन को then आप इस प्रॉपर्टी का यूज़ कर सकते हो। एंड इसके बाद आता है आउटलाइन विड्थ प्रॉपर्टी। यूज़ करके आप अपनी आउटलाइन को विड्थ स्पेसिफाई कर सकते हो अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। एंड जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी है आउटलाइन ऑफसेट प्रॉपर्टी, ये बॉर्डर से आउटलाइन को यूनिक बनाता है। सो, ये बहुत ही स्पेशल प्रॉपर्टी है जिसका यूज़ करके आप आउटलाइन एंड बॉर्डर जो आपने एचटीएमएल एलिमेंट को स्पेसिफाई किया है उन दोनों में कितनी स्पेस आप देना चाहते हो वो आप स्पेसिफाई कर सकते हो इस प्रॉपर्टी का यूज़ करके। को एंड इसके बाद आता है आउटलाइन शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी। सो जो जैसे हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में भी स्टडी किया है, शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी का यूज़ कर outline width, outline style, outline colour को एक सिंगल लाइन में स्पेसिफाई कर सकते हो। सो, आपको यहाँ से क्लियर हो रहा होगा कि जो आउटलाइन है वो हमारे बॉर्डर के आसपास हमें ड्रॉ होता है। एंड अगर आपने बॉर्डर स्पेसिफाई नहीं किया है तो ये हमारा जो एचटीएमएल एलिमेंट हमने ऐड किया है कंटेंट, टेक्स्ट या मीडिया कुछ भी हो सकता है वो, then ये हमारे कंटेंट के आसपास हमें शो होगा। सो, बाकी इनको हम प्रैक्टिकली अंडरस्टैंड करते हैं आउटलाइन को। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने पहले से ही कंटेंट को ऐड करके रखा हुआ है एच वन टैग का यूज़ करके। एंड यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस क्रिएट की हैं। एंड यहाँ पे स्टाइल स्पेसिफाई करके रखा हुआ है जो हम बॉर्डर में स्पेसिफाई करते थे। सो, वही सेम स्टाइल हम आउटलाइन के लिए भी यूज़ करते हैं आउटलाइन स्टाइल प्रॉपर्टी का यूज़ करके। एंड यहाँ पे मैंने क्लास एट्रीब्यूट का यूज़ करके जो क्लासेस मैंने क्रिएट की थी सीएसएस फाइल में वो यहाँ पे डिफाइन कर दी हैं। एंड आप देख पा रहे हो इनकी जो आउटपुट है वो हमें यहाँ पे शो हो रही है। एंड जो सबसे पहले है डॉटेड स्टाइल वो आप देख पा रहे हो यहाँ पे उसकी आउटपुट कुछ ऐसे हमें शो होती है। एंड इसके बाद आता है डैश्ड, सो उसकी आउटपुट हमें ऐसे शो होती है। एंड इसके बाद आता है सॉलिड, जिसकी जो आउटपुट है वो हमें कुछ इस तरह शो होती है। एंड जो इसके बाद है डबल, सो जो हमारी आउटलाइन है वो हमें कुछ इस तरह शो होती है डबल आउटलाइन की तरह।
सो आप देख पा रहे हो यहाँ पे। एंड इसके बाद जो गाइज ये फोर स्टाइल्स हैं, groove, ridge, inset and outset, ये थ्री डी स्टाइल्स हैं। सो, अभी हमें ये सेम ही स्टाइल शो हो रहा है बिकॉज हमें इन, इनको कलर नहीं स्पेसिफाई किया है। जब हम इनको कलर स्पेसिफाई करेंगे देन हमें डिफरेंस क्लियर होगा। सो, यहाँ पे मैं आउटलाइन कलर प्रॉपर्टी का यूज़ करके कलर स्पेसिफाई कर देती हूँ यहाँ पर रेड एंड इसको रिफ्रेश करेंगे। आप देख पा रहे हो यहाँ पे। आप गाइज इसको जब इसकी विड्थ को इंक्रीज़ करोगे देन आपको और क्लियर होगा कि इसकी आउटपुट हमें कैसे शो होती है। एंड ऐसे ही रिज में भी मैं आउटलाइन कलर का यूज़ करके इसको कलर डिफाइन कर दूँगी एंड इसकी आउटपुट को हम देखेंगे कि कैसे हमें शो होता है। एंड इसको मैं देखती हूँ अभी एंड आप देख पा रहे हो अभी हमें वैसे ही शो हो रहा है। जब इस, इसको विड्थ स्पेसिफाई करेंगे देन इसकी आउटपुट हमें अलग शो होगी। एंड ऐसे ही इंसेट को हम स्पेसिफाई कर देते हैं colour, outline colour property and then इसको हम कलर स्पेसिफाई कर देंगे। सो हॉट पिंक ले लिया है एंड रिफ्रेश करेंगे। आप देख पा रहे हो इंसेट की जो आउटपुट है हमें कुछ इस तरह दिखाई देती है। एंड ऐसे ही आउट आउटसेट में भी स्पेसिफाई कर देंगे कलर को। सो, यहाँ पे कोई भी कलर ले लेते हैं हम, ऑलिव ड्रैब ले लेते हैं एंड इसको सेव करके रिफ्रेश करेंगे। आप देख पा रहे हो इंसेट एंड आउटसेट में क्या डिफरेंस होता है। सो, ये कुछ इसकी आउटपुट है। बाय डिफ़ॉल्ट जो आउटलाइन स्टाइल की वैल्यू होती है वो नन होती है। सो, यहाँ पे नन का मतलब है आप कोई भी बॉर्डर स्पेसिफाई नहीं करना चाहते हो। एंड इसके बाद गाइज आता है आउटलाइन स्टाइल हिडन। सो इसका मतलब ये है कि आप अपने बॉर्डर को, अपनी आउटलाइन को हिडन करना चाहते हो। सो, यहाँ पर मैं आउटसेट की जगह हिडन स्पेसिफाई कर देती हूँ। आप देखोगे कि जो हमारा आउटलाइन है वो हाइड हो जाएगा। आप देख पा रहे हो यहाँ पे। एंड इसको मैं पहले की तरह ही कर देती हूँ एंड इसको सेव कर देंगे। सो, आप देख पा रहे हो फिर से हमारा वापस आ चुका है। एंड गाइज अब हम स्टडी करेंगे आउटलाइन विड्थ प्रॉपर्टी। सो यहाँ पर मैं स्पेसिफाई कर देती हूँ इंसेट में या फिर ग्रूव में स्पेसिफाई करते हैं पहले आउटलाइन विड्थ प्रॉपर्टी। सो इसकी हेल्प से आप विड्थ स्पेसिफाई कर सकते हो। यहाँ पे मैं फोर पिक्सल दे देती हूँ एंड इसको रिफ्रेश करेंगे। आप देख पा रहे हो थोड़ा सा आपको शो हो रहा है डिफरेंस और इसकी विड्थ इंक्रीज़ कर देते हैं एंड आप देख पा रहे हो अब आपको थोड़ा सा क्लियर हो रहा होगा कि जो ग्रूव की आउटपुट है वो हमें कैसे शो होती है। एंड आउटलाइन आप देख पा रहे हो यहाँ पे, क्योंकि गाइज अगर विड्थ हम स्पेसिफाई करते हैं तभी हमें थोड़ा सा क्लियर होता है इसका स्टाइल। यहाँ पे भी हम रिज में भी स्पेसिफाई कर देते हैं आउटलाइन विड्थ एंड यहाँ पे ट्वेल्व पिक्सल दे देते हैं।
एंड अब आप देख पा रहे हो जो इनसाइड वाली थोड़ी सी चीज़ है वो डार्क है एंड जो आउटसाइड वाली चीज़ है वो थोड़ी सी लाइट है। सो, ये कुछ डिफरेंस है ग्रूव में थोड़ा अंदर वाली साइड जो था वो लाइट था एंड बाहर वाली साइड डार्क था। एंड अब हम स्पेसिफाई करेंगे इंसेट को। यहाँ पे हम ले लेते हैं आउटलाइन विड्थ एंड यहाँ पे फाइव पिक्सल दे देते हैं। एंड आप देख पा रहे हो इसकी विड्थ को। सो, ऐसे ही आप अलग अलग आउटलाइंस को ऐसे विड्थ स्पेसिफाई कर सकते हो। इस आउटलाइन स्टाइल प्रोवाइड करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप आउटलाइन स्टाइल में स्टाइल स्पेसिफाई नहीं करोगे देन आप अगर कोई भी कलर विड्थ स्पेसिफाई करोगे देन वो अप्लाई नहीं होगा। सो, यहाँ पे मैं स्टाइल रिमूव कर देती हूँ। आप देखोगे कि जो हमारा फिफ्थ बॉर्डर है वो उसके ऊपर ना कोई रेड ना कोई विड्थ हमें शो होगी। सो, आप देख पा रहे हो यहाँ पे जैसे ही मैं यहाँ पे वापस से स्टाइल ऐड कर दूँगी तो आप देखेंगे कि हमें फिर से जो हमारी आउटलाइन है वो हमें शो हो जाएगी। सो यहाँ पे रिफ़्रेश किया है, आप देख पा रहे हो यहाँ पे फिर से हमारा जो आउटलाइन है वो शो हो रहा है। सो, इनकी जगह गाइज आप शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी का भी यूज़ कर सकते हो, इन तीनों को आप सिंगल लाइन में भी स्पेसिफाई कर सकते हो। सो, यहाँ पे आउटलाइन प्रॉपर्टी लेंगे, शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी। सो यहाँ पे मैं इन, इन तीनों को स्पेसिफाई कर दूँगी one by one. So ten pixel and then pink and then इसके बाद हम ले लेंगे जो भी आप स्टाइल यहाँ पे स्पेसिफाई करना चाहते हो। सो, यहाँ पे ग्रूव ले लेते हैं एंड इन तीनों को हम क्या करेंगे, हटा देंगे एंड ताकि आपको डिफरेंस क्लियर हो। एंड देन इसको रिफ्रेश करेंगे। आप देख पा रहे हो यहाँ पे अब आपको थोड़ा सा और क्लियर होगा क्योंकि कलर के हिसाब से हमें थोड़ा सा क्लियर हो जाता है कि इसकी आउटपुट कैसी होगी। अगर भी हम देख लेते हैं, अगर हम इसको कलर नहीं इसको कलर नहीं देना चाहते हैं तो आप देख पा रहे हो बाय डिफ़ॉल्ट क्या है, हमारी वैल्यू ब्लैक ही शो हो रही है हमें। ऐसे गाइज मैंने आपको अभी बताया है कि सिर्फ स्टाइल स्पेसिफाई करना ज़रूरी है। अगर आप विड्थ कलर अगर नहीं चाहते हो स्पेसिफाई करना देन ओके होगा, बट स्टाइल स्पेसिफाई करना ज़रूरी है क्योंकि अगर स्टाइल ही नहीं स्पेसिफाई करोगे देन विड्थ एंड। अब हम अंडरस्टैंड करेंगे आउटलाइन ऑफसेट प्रॉपर्टी का। सो, इसका यूज़ करके आप अपने बॉर्डर एंड आउटलाइन के बीच में स्पेस को क्रिएट कर सकते हो। सो, यहाँ पे आप नेगेटिव वैल्यू भी स्पेसिफाई कर सकते हो, बट हम सबसे पहले पॉजिटिव वैल्यू स्पेसिफाई करेंगे। सो, यहाँ पे टेन पिक्सल दे देती हूँ एंड इसके बाद हम स्पेसिफाई करेंगे बॉर्डर। सो, यहाँ पे बॉर्डर शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी लेंगे एंड इसमें हम इसकी विड्थ को स्पेसिफाई कर देंगे एंड इसके बाद कलर एंड इसके बाद हम स्पेसिफाई कर देंगे स्टाइल को।
सो, यहाँ पे मैं स्टाइल ले लेती हूँ सॉलिड एंड इसको रिफ़्रेश करेंगे। एंड आप देख पा रहे हो यहाँ पे जो स्पेस हमने क्रिएट की है वो टेन पिक्सल की की है। यहाँ पे मैं कम कर देती हूँ, फाइव पिक्सल कर देती हूँ। एंड आप देख पा रहे हो यहाँ पे बॉर्डर एंड आउटलाइन के बीच में स्पेस कम हो चुकी है। अब आपको क्लियर होगा होगा थोड़ा सा कि जो हमारी आउटलाइन है डबल एंड जो सॉलिड आप देख पा रहे हो रेड कलर में, इन दोनों के बीच में जो ये स्पेस है ये किसकी हेल्प से क्रिएट हुई है, आउटलाइन ऑफसेट प्रॉपर्टी का यूज़ करके। सो, यहाँ पे मैं क्या करती हूँ, अब नेगेटिव वैल्यू स्पेसिफाई करूँगी। नेगेटिव वैल्यू का मतलब ये है आप कितना इनसाइड करना चाहते हो, कितना इनसाइड आउटलाइन को शो करना चाहते हो। सो, यहाँ पे माइनस टेन पिक्सल दे देती हूँ एंड आप इसके आउटपुट को देखोगे, रिफ्रेश करती हूँ एंड आप देख पा रहे हो जो बॉर्डर है हमारा रेड एंड जो आउटलाइन ये आप देख पा रहे हो डबल, ये हमारा इन दोनों के बीच में जो स्पेस है अब माइनस की वजह से क्रिएट हुई है। सो, आप माइनस नेगेटिव वैल्यू का यूज़ करके क्या कर सकते हो, आउटलाइन को अपने बॉर्डर के अंदर क्रिएट कर सकते हो। सो आई होप आपको समझ आया होगा आउटलाइन ऑफसेट प्रॉपर्टी का यूज़ करके आप कैसे स्पेस को क्रिएट कर सकते हो बॉर्डर एंड आउटलाइन में। सो, अब हम अंडरस्टैंड करेंगे आउटलाइन एंड बॉर्डर के बीच में क्या डिफरेंस होता है। सो, सबसे पहले हम आउटलाइन को अंडरस्टैंड करते हैं। जो आउटलाइन है अगर हम उसका यूज़ करते हैं देन वो हमारे एलिमेंट के डायमेंशंस को कोई भी अफेक्ट नहीं करता है। मतलब ये कि उसका कोई भी लेआउट, उसका कोई भी डिज़ाइन में चेंजेस नहीं आते हैं, क्योंकि जो आउटलाइन है वो हमारे एलिमेंट का पार्ट नहीं होता है। ऑन द अदर हैंड जो बॉर्डर है वो हमारे एच टी एम एल एलिमेंट के डायमेंशन को चेंज करता है, अफेक्ट करता है, क्योंकि जो बॉर्डर है हमने अंडरस्टैंड किया था हमारे सी एस एस मॉडल में, C S S box model में, कि जो बॉर्डर है, पैडिंग है, मार्जिन है, हमारे H T M L element का पार्ट होता है। सो, जिसकी वजह से उनकी हाइट एंड विड्थ में जो चेंजेस है वो आते हैं एंड जो हमारे एलिमेंट का लेआउट होता है, डिज़ाइन होता है, वो भी अफेक्ट हो जाता है। एंड जो आउटलाइन है वो राउंडेड कॉर्नर्स को सपोर्ट नहीं करता है, हालांकि जो बॉर्डर है वो राउंडेड कॉर्नर को सपोर्ट करता है। जो हम प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करते थे बॉर्डर रेडियस प्रॉपर्टी, इसकी हेल्प से हम अपने बॉर्डर को राउंड कॉर्नर दे सकते हैं। बट आउटलाइन में हमें ऐसी कोई भी प्रॉपर्टी अवेलेबल नहीं होती है जिसका यूज़ करके हम राउंडेड कॉर्नर स्पेसिफाई कर सकें। एंड इसके बाद जो आउटलाइन है उसमें कोई भी हमें ऐसी प्रॉपर्टीज़ अवेलेबल नहीं होती है कि अगर आप कोई भी अलग-अलग साइड को अलग-अलग विड्थ, अलग-अलग कलर, अलग-अलग स्टाइल स्पेसिफाई करना चाहते हो, जो हम बॉर्डर में कर पाते थे वो हम आउटलाइन में नहीं कर सकते हैं। सो बॉर्डर में हमें ये फीचर्स अवेलेबल थे, ये प्रॉपर्टीज़ अवेलेबल थी। अगर आप अलग-अलग स्टाइल स्पेसिफाई करना चाहते हो अलग-अलग साइड्स को, देन आप उन प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करके स्पेसिफाई कर सकते थे।
सो, बाकी हम इनको प्रैक्टिकली अंडरस्टैंड करते हैं इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है। तो यहाँ पर गाइज मैंने पहले से ही कंटेंट ले रखा है एंड मैंने यहाँ पे इसको जो ये स्टाइल है स्पेसिफाई किया हुआ है पहले से ही। सो, अब हम अंडरस्टैंड करेंगे डिफरेंस आउटलाइन एंड बॉर्डर में। तो सबसे पहले मैं बॉर्डर स्पेसिफाई करूँगी टू पिक्सल का एंड स्टाइल स्पेसिफाई कर देंगे एंड then colour. And इसके बाद रिफ्रेश करेंगे एंड आप देख पा रहे हो बॉर्डर क्या है, अप्लाई हो चुका है। एंड इसके बाद मैं आउटलाइन स्पेसिफाई करूँगी आउटलाइन शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी का यूज़ करके। सो, यहाँ पे मैं ले लेती हूँ थ्री पिक्सल का आउटलाइन एंड इसको स्टाइल स्पेसिफाई कर देंगे सॉलिड एंड इसको हम कलर भी स्पेसिफाई कर देंगे येलो ग्रीन। सो इसको हम सेव करके रिफ्रेश करेंगे। आप देख पा रहे हो यहाँ पे पहले तो मैं इसका कलर चेंज कर देती हूँ ताकि आपको क्लियरली शो हो। सो इसका ऑरेंज ले लेते हैं कलर एंड इसको हम रिफ्रेश करेंगे। तो आप देख पा रहे हो बाय डिफ़ॉल्ट जो हमारे बॉर्डर हैं, आउटलाइन है, वो स्क्वायर में होते हैं कॉर्नर से। सो, यहाँ पे मैं बॉर्डर रेडियस स्पेसिफाई करूँगी एंड आप देखेंगे जो हमारे बॉर्डर के कॉर्नर होगा वो राउंड हो जाएगा। सो, यहाँ पे मैं वैल्यू स्पेसिफाई कर देती हूँ आई उसमें राउंड में। सो, आप तो यहाँ पे पहले तो मैं इनका विड्थ चेंज कर देती हूँ ताकि आपको कर देती हूँ ताकि आपको क्लियर हो। अब आप देख पा रहे हो जो हमारी आउटलाइन है उसने हमारे बॉर्डर की ही शेप ले ली है। सो, यहाँ पे बाहर की तरफ था हमारा आउटलाइन, इसकी वजह से जो बॉर्डर की शेप थी राउंडेड, सो उसने भी राउंडेड ही ले ली है। अब हम क्रिएट करेंगे स्पेस बॉर्डर एंड आउटलाइन के बीच में। उसके लिए हम यूज़ करेंगे, आपको हम वैल्यू स्पेसिफाई कर देते हैं कि आप कितनी स्पेस क्रिएट करना चाहते हो इन दोनों के बीच में। सो, मैं थ्री पिक्सल दे रही हूँ एंड इसको सेव करके रिफ्रेश करेंगे। सो, आप देख पा रहे हो बॉर्डर एंड जो हमारा आउटलाइन है इन दोनों के बीच में थ्री पिक्सल की स्पेस क्रिएट हो चुकी है। अगर आप ज़्यादा क्रिएट करना चाहते हो देन आप ज़्यादा वैल्यू स्पेसिफाई कर सकते हो। आप देख पा रहे हो यहाँ पे चारों तरफ से क्या है फाइव पिक्सल की विड्थ स्पेस क्रिएट हो चुकी है। सो, यहाँ पर गाइज आप नेगेटिव वैल्यू भी स्पेसिफाई कर सकते हो। मैं फाइव पिक्सल की दे रही हूँ माइनस, या आप चेंज भी कर सकते हो इसको अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। मैं यहाँ पे टेन दे देती हूँ एंड इसको सेव कर देंगे। आप देखेंगे कि जो बॉर्डर है उसके इनसाइड चला जाएगा हमारा आउटलाइन। सो, यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे, आप देख पा रहे हो बॉर्डर के इनसाइड चला गया है। तो अब आप देख पा रहे हो ना जो हमारी आउटलाइन है उसके कॉर्नर क्या है, स्क्वायर हो चुके हैं। सो, और वैल्यू चेंज किया, आप देख पा रहे हो अब क्या है आउटलाइन हमें स्क्वायर में शो हो रही है। अब उसका जो कॉर्नर है वो राउंडेड नहीं है।
आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि जो आउटलाइन है उसका जो कॉर्नर है वो हमेशा क्या है, स्क्वायर ही रहता है कॉर्नर से। सो, यहाँ पे आप देख पा रहे हो इसका चेंजेस, क्योंकि बाहर था तो उसने बॉर्डर की शेप ली थी, तो इसी वजह से हमें क्या है, आउटलाइन जो है वो राउंडेड में शो हो रही थी। तो अब हम मैं इसको क्या करूँगी, आउटलाइन ऑफसेट को हटा दूँगी एंड बॉर्डर को भी हटा दूँगी एंड बॉर्डर रेडियस को एज इट इज़ रहने दूँगी। एंड आप इसको हटा देंगे एंड इसको फिर से सेव करके रिफ़्रेश करेंगे। सो, अब आप देख पा रहे हो जो आउटलाइन है हमारी ऑरेंज कलर में थी एंड जो हमारा बॉर्डर रेडियस था अब इसको भी हम हटा देंगे। तो आप देखेंगे कि अब फिर से क्या है, स्क्वायर में हो चुका है हमारा आउटलाइन। सो नेक्स्ट अब डिफरेंस हम अंडरस्टैंड करेंगे बॉर्डर एंड आउटलाइन के बीच में कि जैसे हम बॉर्डर में अलग अलग साइड्स को स्टाइल, विड्थ, कलर स्पेसिफाई कर सकते थे, वो सब प्रॉपर्टीज़ हमें आउटलाइन में अवेलेबल नहीं होती है। सो, यहाँ पे मैं क्या करूँगी, बॉर्डर को स्पेसिफाई करूँगी, यहाँ पे बॉर्डर राइट कलर। सो यहाँ पे मैं क्या करूँगी, राइट साइड के बॉर्डर को कलर स्पेसिफाई करूँगी ब्लू वॉयलेट। एंड then यहाँ पे देखोगे आप, रिफ्रेश करूँगी, आप देख पा रहे हो यहाँ पे राइट वाली साइड क्या है, कलर चेंज हो चुका है। बट हमें आउटलाइन में ये सब प्रॉपर्टीज़ अवेलेबल नहीं होती है। सो, ये सिर्फ आप बॉर्डर के साथ ही ये चीज़ें कर सकते हो। सो, यहाँ पे मैं एक बार और आपको यूज़ करके दिखा देती हूँ बॉर्डर लेफ्ट विड्थ। सो यहाँ पे मैं 15 पिक्सल दे देती हूँ एंड इसको हम आप देखेंगे जो लेफ़्ट साइड का है उसका विड्थ क्या है, चेंज हो चुका है। सो, ऐसे ही आप कर सकते हो, बट आउटलाइन में ये चीज़ें हमें अवेलेबल नहीं होती हैं। सो, इसमें हम सिर्फ सिंपल एक सभी साइड्स को एक सिंगल में ही स्पेसिफाई कर सकते हैं, सभी को सेम ही स्टाइल, कलर, विड्थ स्पेसिफाई कर सकते हैं आउटलाइन में। सो, यहाँ पे हमारे पास सिर्फ एक ही ऑफसेट प्रॉपर्टी है जिसका यूज़ करके आप स्पेस क्रिएट कर सकते हो, अपने एलिमेंट को एक स्टैंड आउट बना सकते हो। सो, यहाँ पे माइनस फिफ्टीन करके देख, सो आप देख पा रहे हो ऐसे आप अपने एलिमेंट को स्टैंड आउट बना सकते हो, एक यूनिक इंटरफेस दे सकते हो। सो, ये था इसका डिफरेंस कि बॉर्डर में हमें अवेलेबल होते हैं ये फीचर्स एंड आउटलाइन में हमें ये फीचर्स अवेलेबल नहीं होते हैं। सो, अब हम अंडरस्टैंड करेंगे नेक्स्ट डिफरेंस कि आउटलाइन की वजह से हमारे डायमेंशंस में कोई चेंजेस नहीं आता है एंड बॉर्डर का यूज़ करके हमारे डायमेंशंस में चेंजेस आता है। सो, यहाँ पर मैं स्पेसिफाई कर रही हूँ इमेज ताकि आपको क्लियर हो कि इनके डायमेंशंस में कैसे चेंज आता है और आउटलाइन का यूज़ करके चेंजेस नहीं आते हैं। सो, यहाँ पे मैं हाइट स्पेसिफाई कर दूँगी इमेज को 300 पिक्सल एंड विड्थ भी स्पेसिफाई कर दूँगी 300 पिक्सल।
सो, इसको स्पेसिफाई कर दिया है एंड इसको सेव करके रिफ्रेश करेंगे। आप देख पा रहे हो बाय डिफ़ॉल्ट क्या है, हमें नेक्स्ट लाइन पे हमारा एलिमेंट शो होता है। सो, यहाँ पर मैं मार्जिन एंड टेक्स्ट लाइन को हटा दूँगी यहाँ से। सो, ताकि जो हमारा फर्स्ट एलिमेंट है वो लेफ़्ट से स्टार्ट हो। सो, यहाँ पे टेक्स्ट लाइन स्पेसिफाई कर देते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि जो हमारा CodeWithRenuka है ये हमें सेंटर में ही शो हो। सो, आप देख पा रहे हो यहाँ पे। एंड इसके बाद हम यहाँ पे स्पेसिफाई कर देंगे फ्लोट लेफ़्ट। सो, जिसकी वजह से क्या होगा कि जो हमारी इमेज है वो हमें वन बाय वन एक एलिमेंट के बाद एक ही सिंगल लाइन में शो होगा, अगर स्पेस अवेलेबल होगी तो। अगर स्पेस नहीं होगी then हमें नेक्स्ट लाइन पे शो होगा। सो, यहाँ पे मैं विड्थ चेंज कर देती हूँ थ्री हंड्रेड पिक्सल। सो आप देख पा रहे हो अब हमारी जो इमेज है नेक्स्ट लाइन की बजाय उसके साथ ही शो हो रही है। सो, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इमेज सेलेक्टर लेंगे एंड इसमें हम स्टाइल स्पेसिफाई करेंगे इनको, आउटलाइन, बॉर्डर, जो भी हम प्रॉपर्टीज़ लेंगे। सबसे पहले हम लेंगे बॉर्डर प्रॉपर्टी एंड इनको हम स्पेसिफाई कर देंगे वैल्यूज़ थ्री पिक्सल सॉलिड या डॉटेड दे देते हम यहाँ पे एंड इसको कलर स्पेसिफाई कर देंगे ऑरेंज एंड इसको सेव करके रिफ़्रेश करेंगे। सो, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं आए। यहाँ पे क्या है, हम हमको चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पर बॉर्डर रेडियस स्पेसिफाई कर दिया था, बॉर्डर प्रॉपर्टी स्पेसिफाई करनी पा रहे हो हम हो चुका है। सो, यहाँ पे मैं इसकी विड्थ इंक्रीज़ कर देती हूँ, ट्वेंटी पिक्सल ले लेते हैं एंड आप देख पा कि इसने डायमेंशंस को चेंज किया है। सो, यहाँ पे मैं क्या करूँगी, फिर से फोर्टी दूँगी एंड रिफ्रेश करूँगी। आप देख पा रहे हो इसने हमें नेक्स्ट लाइन पे ही हमारे एच टी एम एल एलिमेंट को, हमारी इमेज को नेक्स्ट लाइन पे शो करवा दिया है। सो, आप देख पा रहे हो कि बॉर्डर है वो हमारे जो एलिमेंट होता है उसकी डायमेंशंस को, उसके लेआउट को, उसके डिज़ाइन को क्या है चेंज कर सकता है। सो, जो आउटलाइन है वो हमारे डायमेंशंस को चेंज नहीं करता है, मैं आपको ये समझाना चाहती थी। सो, यहाँ पर क्या करेंगे, अब हम इसकी विड्थ को कम कर देते हैं, फाइव पिक्सल ही रहने देते हैं एंड इसको आप देख पा रहे हो फिर से वहीं पे आ गया है क्योंकि वहाँ पे स्पेस अवेलेबल थी। सो, यहाँ पे मैं अब स्पेसिफाई करूँगी आउटलाइन। सो, यहाँ पे आउटलाइन स्पेसिफाई करेंगे, आउटलाइन प्रॉपर्टी एंड इसको हम वैल्यू स्पेसिफाई कर देंगे। आ, हम ले लेते हैं फोर पिक्सल एंड इसको हम स्पेसिफाई करेंगे स्टाइल सॉलिड एंड इसके बाद हम इसको कलर स्पेसिफाई कर देंगे पिंक। सो, इसको हम सेव करके एंड इसको हम रिफ्रेश पा रहे हो बॉर्डर के बाद हमें हमारी आउटलाइन शो हो रही है एंड इसने कोई भी हम हमारी इमेज को हिलाया नहीं है अपनी जगह से बिल्कुल भी। विड्थ फिर से इंक्रीज़ कर दूंगी ट्वेंटी पिक्सल में, जो उसको चेंज नहीं किया, उसकी डायमेंशन थी उसको चेंज नहीं किया।
एंड मैं इसकी वैल्यू चेंज कर दूँगी फोर्टी पिक्सल। एंड आप देख पा रहे हो कि जो इमेज है उसकी डायमेंशन में कोई भी चेंजेस नहीं आए हैं। एंड जो आउटलाइन है वो हमारे एलिमेंट का पार्ट नहीं होते हैं, इसकी वजह से उनका यूज़ करके हमारे एलिमेंट कोई भी चेंजेस नहीं आते हैं। सो, यहाँ पर मैं ऑफसेट प्रॉपर्टी स्पेसिफाई कर देती हूँ, कर देती हूँ, कम कर देती हूँ, फोर पिक्सल कर देती हूँ। सो यहाँ पे रिफ्रेश कर यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे, आप देख पा रहे हो यहाँ पे हमें बॉर्डर के इनसाइड शो हो रहा है, वो ओवरलैप कर रहा है हमारी इमेज के साथ। सो यहाँ पे जो डिफरेंस था बॉर्डर एंड आउटलाइन के बीच में वो थर्टी पिक्सल का था। सो आप यहाँ पे कम वैल्यू भी स्पेसिफाई कर सकते हो ऑफसेट प्रॉपर्टी में, मैं ट्वेंटी दे देती हूँ। देख पा रहे हो इन दोनों के बीच में स्पेस कम हो चुकी है। सो, आपको क्लियर हुआ होगा कि जो आउटलाइन है वो एलिमेंट के डायमेंशंस को, लेआउट को, डिज़ाइन को चेंज नहीं करता है, बट जो बॉर्डर है वो उसके डायमेंशंस को चेंज कर देता है। सो गाइज़ आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको फर्दर नोटिफिकेशंस मिलें। And thank you for watching the video.